दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं 10 न्यूज नेटवर्क। मेरा नाम है रंजन अभिषेक। देश भर में लोकसभा चुनाव को लेकर सियासी गहमागहमी तेज हो गई है। आपको बता दें कि भारत में छठे चरण का मतदान संपन्न हो गया है और 1 जून को आखिरी और सातवें चरण का मतदान होना है। इस बीच देश की सियासी गहमागहमी और सियासी सुर्खियों के बीच Pakistan से भी लगातार बयान आ रहे हैं और Pakistan से बयान आने के बाद देश में सियासत और भी गर्मा गई है। इसी कड़ी में अब एक बार Pakistan के पूर्व मंत्री Fawad Chaudhary का बयान आया है। फवाद के बयान आने के बाद देश में फिर एक बार सियासी गहमागहमी तेज हो गई है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी, टीएमसी प्रमुख एवं बंगाल की सीएम ममता बनर्जी और दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल की तारीफ करते हुए Pakistan के पूर्व मंत्री Fawad Chaudhary ने अब 1 जून को होने वाले लोकसभा चुनाव 2024 के आखिरी चरण से पहले खुले तौर पर पीएम नरेंद्र मोदी को चुनाव में हराने का आह्वान किया है। Pakistan के पूर्व सूचना मंत्री Fawad Chaudhary ने एक इंटरव्यू में कहा है कि वह चाहते हैं कि भारत में हो रहे लोकसभा चुनाव में नरेंद्र मोदी हार जाएं। फवाद ने कहा कि Pakistan में हर कोई ये चाहता है कि नरेंद्र मोदी हार जाएं। उन्होंने कहा कि भारत Pakistan के रिश्ते तभी सुधरेंगे जब दोनों देश में अतिवाद कम होगा। समाचार एजेंसी IANS को दिए इंटरव्यू में पाकिस्तानी नेता Fawad Chaudhary ने कहा, इस चुनाव में नरेंद्र मोदी की हार जरूरी है। भारत और Pakistan तभी करीब आ सकते हैं जब भारत और Pakistan दोनों में चरमपंथ को हराया जाएगा। इमरान की पार्टी पीटीआई नेता ने कहा, Pakistan में भारत के प्रति कोई नफरत नहीं है, लेकिन बीजेपी आरएसएस की विचारधारा Pakistan के प्रति नफरत फैला रही है। भारतीय मतदाता मूर्ख नहीं है, हिंदुस्तान को एक प्रगतिशील देश के रूप में आगे बढ़ना चाहिए। अरविंद केजरीवाल से कोई लगाव नहीं है। Pakistan के नेता Fawad Chaudhary ने आगे कहा, चाहे राहुल गांधी हो या अरविंद केजरीवाल या ममता बनर्जी, मोदी को हराने वालों को शुभकामनाएं। इससे सबसे पहले जब चौधरी ने केजरीवाल का समर्थन किया था तो दिल्ली के मुख्यमंत्री ने उन्हें खरी खोटी सुनाई थी। आप प्रमुख ने कहा था कि वे अपने देश का ख्याल रखें। केजरीवाल ने एक्स हैंडल पर लिखा, चौधरी साहब, मैं और मेरे देश के लोग अपने मुद्दों को संभालने में पूरी तरह सक्षम हैं। आपके ट्वीट की जरूरत नहीं है। Pakistan में इस समय हालात बहुत खराब हैं, अपने देश का ख्याल रखें। Pakistan के नेता ने कहा कि उन्हें राहुल गांधी या अरविंद केजरीवाल से कोई लगाव नहीं है और न ही उनकी राय Pakistan सरकार की राय से मेल खाती है, लेकिन मैं चरमपंथियों के खिलाफ खड़े होने वाले किसी भी व्यक्ति का समर्थन करूंगा। उन्होंने कहा कि भारत के मुसलमान हिंदू महासभा के उदय के कारण अत्यधिक नफरत का सामना कर रहे हैं। Pakistan के संस्थापकों ने भारत में रहने वाले मुसलमानों के अधिकारों के लिए खड़े होने का वादा किया था। Fawad Chaudhary ने एक्स पर IANS के साथ PM Modi के इंटरव्यू का वीडियो शेयर करते हुए लिखा, मुझे कोई शौक नहीं है राहुल गांधी और अरविंद केजरीवाल को समर्थन देने का। नहीं मैं पाक सरकार का प्रतिनिधित्व करता हूं। मैं जेल में था और Pakistan में फांसीवादी शासन का विरोध करने के कारण राजनीति से प्रेरित मामलों का सामना कर रहा था, लेकिन मैं चरमपंथियों के खिलाफ खड़े होने वाले किसी भी शख्स का समर्थन करूंगा। और PM Modi नफरत और उग्रवाद का प्रतीक बन गए हैं। हिंदू महासभा के उदय के कारण भारत के मुसलमानों को नफरत का सामना करना पड़ रहा है। तो Fawad Chaudhary के इस बयान के बाद अब देश में सियासत गर्मा गई है। जिस तरीके से Fawad Chaudhary ने नरेंद्र मोदी को चुनाव हराने और राहुल गांधी, केजरीवाल और ममता बनर्जी के पक्ष में मतदान करने का आह्वान किया है, उसके बाद लगातार भारतीय जनता पार्टी विपक्षियों पर हमलावर हो गई है। दोस्तों, एक ये सवाल भी है कि आखिर देश की लोकसभा चुनाव में Pakistan की इतनी दिलचस्पी क्यों है? आखिर भारत में प्रधानमंत्री कौन होगा, प्रधानमंत्री के पद के लिए कौन जीतेगा, लोकसभा चुनाव में किस पार्टी को जीत मिलेगी, इस बात में इतनी दिलचस्पी उस Pakistan को क्यों है जिसके अपने ही घर में लाले पड़े हैं, जिसके अपने ही घर में खाने नहीं जुट रहे, जिसके अपने ही घर में लोग भूखे मर रहे हैं। वो अपने देश की चिंता करने के बजाय भारतीय चुनाव में इतनी दिलचस्पी क्यों ले रहा है और किसी भी नेता का विरोध और किसी दूसरे नेता का समर्थन क्यों कर रहा है? Fawad Chaudhary के इस बयान पर आप क्या सोचते हैं? अपनी प्रतिक्रिया हमें कमेंट बॉक्स में जरूर साझा कीजिएगा। आप देख रहे हैं 10 न्यूज नेटवर्क, मेरा नाम है रंजन अभिषेक। दिल्ली की हर छोटी बड़ी खबरों को पढ़ने के लिए आप विजिट करें vijaychowk.com और साथ ही वीडियो न्यूज देखने के लिए 10 न्यूज India के साथ जुड़े रहें। हमें दीजिए इजाजत।